Sir question number fourteen मैं करूंगा इसको, इसका भी सॉल्यूशन नहीं डाला था, है ना। चलिए सर, अब सवाल इतना बड़ा, मतलब कि बहुत छोटा कह लो आप एक तरीके से। सर क्या है सवाल में, पीवी रेशियो दे रखा है फोर्टी परसेंट। चलिए एक काम करें, आपको दें ये पांच मिनट करने के लिए। कितने बच्चों का डाउट है ये बताइए, कितने बच्चों का डाउट है ये बताएं फटाफट, कितने स्टूडेंट का डाउट है ये? सर डाउट है, डाउट है आपको मैं दो मिनट दे रहा हूं, जितने भी बच्चे हैं लाइव फटाफट से करके दिखाएं एक का आंसर किसी का। आपको दो मिनट दिया जा रहा है, एक का आंसर करके दिखाइए। चैलेंजिंग क्वेश्चन है ये, समझ गए डाउट है। मैंने दो मिनट दिया आपको, दो मिनट दिया, आपके लिए ये चैलेंज है सर, बिल्कुल चैलेंज है। ये लीजिए दो मिनट और करके दिखाइए ये सवाल।
ऑफसेट ऑफसेट ये increase to offset.
है क्या option? Percentage must increase sales increase to offset का कुछ ऐसा मीनिंग नहीं है, बस यहाँ पे बोला गया कि हम ये बढ़ा देंगे, रिड्यूस कर देंगे। तो हमें निकालना क्या है, the company has P V ratio दे रखा है, why what percentage must be sales increase, हमारा सेल्स कितना बढ़ाना पड़ेगा अगर हम सेलिंग प्राइस को रिड्यूस कर दें और या फिर हम reduction in the selling price दस परसेंट बढ़ाएं घटा दें तो हमारा कितने परसेंटेज का सेल्स इंक्रीज हो जाएगा। इससे करके दिखाइए, या एक दिन और डाउट, एक दिन और चैलेंज दे दें इसका, एक दिन का। कितने बच्चे कहते हैं कि एक दिन का चैलेंज दे दो, ये हम करके ले आएंगे, बता दीजिए फटाफट, क्योंकि कराना मुझे है।
सर सेल्स क्या है इस क्वेश्चन में? चैलेंज तो यही है, ये सब कुछ आपको निकालना है। आप क्या बोल रहे हो भाई? दो मिनट देखो, तीन मिनट हो गए, दो मिनट दिए थे मैंने, तीन मिनट दे दिए, जवाब नहीं आया। तो आपका जवाब नहीं आने की वजह से ये क्वेश्चन आपके लिए चैलेंज, ये चैलेंज और ये चैलेंज वन डे का, यानी सर मंडे में देखता हूं कितने बच्चे करेंगे। मुझे पता है मंडे, और करने का मतलब ये नहीं कि आंसर देख के बता दो, करने का मतलब है इसका प्रॉपर सॉल्यूशन भेजना है आपने, ठीक है सर। इसमें बस सेल्स रिड्यूस करके कंट्रीब्यूशन और variable cost निकालना है क्या? अब वो देख लीजिए सर, थोड़ा थोड़ा हो गया शायद, आपको पूरा वक्त दिया मैंने। अब ये सवाल कराऊंगा मैं आपको, चैलेंज है एक तरीके से। मैंने कहा ये क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा सकता है, और मैं कहता हूं ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में अगर आ गया दस नंबर का, सिर्फ दो स्टेप दो लाइन का आंसर है इसका, अगर दस नंबर का आ गया तो बहुत बच्चे छोड़ के आ जाएंगे इसको। तो चलिए हम अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल पे क्वेश्चन पंद्रह, ये हो गया था ना, सोलह ये नहीं हुआ मेरे हिसाब से। अब तो सोलह कर सकते हो, नहीं कर पाओगे, मैं सोलह करने वाला हूं।
सिक्सटीन में कहता है सुल्तान प्लास्टिक लिमिटेड, ठीक है सर, variable cost दो रुपए बीस रुपए, फिक्स कॉस्ट दे रखा है, कैपेसिटी दे रखा है आपका कि आप हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे टू थाउजेंड यूनिट को प्रोड्यूस करोगे, सेलिंग प्राइस दे रखा है sir, find out break even point, ये लो ऐसे ही निकल गया ये तो break even point, point number one. अभी अंशुल ने पूछा था सर दूसरे तरीके से नहीं निकाल सकते, वही तरीका मैं अपना रहा हूं। अब अब लो पीवीआर रख देता हूं सर, कंट्रीब्यूशन यहाँ पे निकालना जरूरी है, तो कंट्रीब्यूशन आएगा हमारा सत्तर माइनस में ट्वेंटी, सत्तर माइनस ट्वेंटी यानी पचास रुपए, तो सर पीवीआर आ जाएगा। एफसी, एफसी कितना है सर, एफसी हमारा है पचास हजार डिवाइडेड बाय, नहीं एफसी थोड़ी आता है, ये आएगा sales seven fifty divided by seventy into hundred, कितने बन रहे हैं, कितने बन रहे हैं, ये तो बड़ा अटपटा है। चलिए sir break even point, break even point fix cost divided by P V R, पहले लिख लिया है फॉर्मूला तो तो सर फिक्स कॉस्ट कितना है पचास हज़ार, P V R zero point seven one four two eight, पचास हज़ार zero seven four one two eight, तो ये आ गया सर सत्तर हज़ार, break even point आ गया सत्तर हज़ार। दूसरा, find out number of buckets to be sold get profit thirty, ये तो पुराने वाला ही हो गया। If the company manufacture, चलिए दूसरा भी कर ही देते हैं, तो इसका मतलब डिजायर सेल्स क्या होता है, एफ सी प्लस में profit divided by P V R रख देते हैं, सिंपल। एफ सी कितना है सर पचास हजार, प्रॉफिट कितना चाहता है तीस हजार, पीवीआर कितना है zero point seven one four two eight, sir पचास हजार प्लस तीस हजार divided by point seven one four two eight, एक लाख बारह हजार, एक लाख बारह हजार। चलिए सर तीसरा कहता है the company can six hundred buckets more per year which additional fix cost two thousand, जिसमें हमारा फिक्स कॉस्ट दो हजार एक्स्ट्रा लगेगा। जितना हम बना रहे थे उतना तो बनाएंगे, उससे छह सौ ज्यादा बनाएंगे। What should be selling price, maintain the profit as per bucket above. कहता है कि हमें सेलिंग प्राइस क्या रखना चाहिए जो कि हमारा प्रॉफिट क्या रहे, मेंटेन रहे। दोबारा सुनिएगा, क्वेश्चन में क्या कहता है, if company can manufacture six hundred, यानी दो हज़ार तो बना रहे थे, मोर पर ईयर ज्यादा बना लेंगे, यानी सर न्यू सर न्यू जो हमारा होगा वो होगा टोटल छब्बीस सौ यूनिट, छब्बीस सौ यूनिट काम करने वाले हैं। एडिशनल फिक्स कॉस्ट दो हज़ार और एफ सी जो न्यू वाला होगा वो बावन हजार हो जाएगा। कहता है what would be the selling price to maintain profit as per break even point number two above, यानी आप चाहते हो कि आपका प्रॉफिट कितना बन जाए, तीस हजार बन जाए। कहता है what should be the selling price maintain profit profit per bucket point number two, यानी आपका तीस हजार प्रॉफिट आ जाए। तो बड़ी सीधी सी बात है, आपसे इसने सबसे पहले सेल्स नहीं पूछा, आपसे सेल्स नहीं पूछा, इसने क्या पूछा है, सेलिंग प्राइस। तो इस बात का ध्यान दीजिए, आपसे पूछ रहा है वो सेलिंग प्राइस। इसका मतलब सर आपको सेलिंग प्राइस नहीं पता, यानी आप क्या चाहते हो, इक्वेशन देखिए, इक्वेशन देखिए, आप क्या चाहते हो सर, आप चाहते हो कि मेरा सेल्स हो जाए is equal to जो भी वी सी हो प्लस एफ सी हो, एफ सी और प्लस हमारा प्रॉफिट कितना हो जाए, प्रॉफिट हो जाए तीस हजार। कुछ ये सिचुएशन चाह रहे हो आप, है ना। तो सेल्स आपको सेलिंग प्राइस ही तो बताना है, तो यूनिट पता है आपको कितना बेचना है। तो आप मान लो सेलिंग प्राइस एक्स है और यूनिट कितने हैं आपके छब्बीस सौ। वी सी आपको पता है, तो वी सी आपका पहले वाला ही रहेगा सर। वी सी कितना है हमारा, बीस रुपए इंटू में छब्बीस सौ। एफ सी आपका पता है और आपका ये भी पता है। इस इक्वेशन को सॉल्व करिए, कितना आसान काम हो गया, देखिए कितना आसान काम हो गया। तो ये आ गया छब्बीस सौ इंटू में बीस, यानी सर बावन हजार प्लस में बावन हजार प्लस में तीस हजार प्लस में बावन हजार प्लस तीस हजार, मीन सर एक लाख चौंतीस हजार। तो x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो डिवाइड आ जाएगा छब्बीस सौ डिवाइड छब्बीस सौ, तो सर आपकी सेलिंग प्राइस होनी चाहिए इक्यावन रुपये तिरपन पैसा, इक्यावन रुपये अप्रॉक्स तिरपन पैसा। तो अगर आप इक्यावन रुपये तिरपन पैसे में बेचेंगे सामान तो आपका यही एग्जैक्ट प्राइस आ जाएगा। समझ में आई बात आपको? चलिए सर ये सवाल भी कर लिया।